हेलो दोस्तो उपस्तितू एक और जानकारी के साथ और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ ब्राउन राइस के फाइदों के बारे में दोस्तो ब्राउन राइस एल्थ कोशियस लोगों की राइस में पहली पसंद है क्योंकि ये बिना रिफाइन किया हुआ प्राकर्तिक राइस है जिसमें बहुत सारे पौसक तत्व पाए जाते हैं जिसमें मेगनेशियम, पोटेशियम, फासपॉरस, केल्सियम, जिंक जैसे मिनरल है साथी नियासीन, फॉलेट, बी कॉंपलेक्स, फाइबर और एंटी ऑक्सिडेंट पाए जाते हैं तो आईए दोस्तो जानते हैं पौसक तत्व का खजाना ब्राउन राइस के फाइदों के बारे में दोस्तो ब्राउन राइस का गिलैसीमिक इंडेक्स सफेद चावलों के मुकाबले बहुत ही कम होता है इसलिए ये डाइपटीज में फाइदे बंद है ब्राउन राइस में फाया जाने वाला अगुलन सिल फाइबर कॉंश्टी पेशन को दूर करता है और पाइल्स की संभावना को कम करता है साथी ये पाचन सक्ति को सुचारू बनाई रखता है दोस्तो ब्राउन राइस का नियमित रूप से सेवन वजन को कम करने में भी सहयक है क्योंकि इसमें फाइबर होने के कारण ये देरी से पचता है इसलिए काफी देर तक पेट के भरागवा होने का एहसास कराता है दोस्तो एक स्टडी के अनुसार कम गलाइसीमिक इंडेक्स वाले चीज़े डिप्रेशन में भी फाइदा करती है सिंपल कार्वोहईडरेड उतेजना को बढ़ाता है ऐसे में ब्राउन राइस डिप्रेशन में भी फाइदेबंध है दोस्तो ब्राउन राइस इसकीन और बालों के लिए भी अच्छा है और इसमें पाये जाने वाला केल्सियम हडियों को मजबूत करता है दोस्तो ब्राउन राइस का सेवन कोलस्टोल के इस्तर को कम करता है और इसका नियमी दुरूप से सेवन हर्दे समंदी समस्याव के खत्रे को भी कम करता है तो दोस्तो अगर आप स्वास्ते के परती जाग रुख है तो brown rice आपके लिए अच्छा option है वैसे तो दोस्तो brown rice का कोई भी नुकसान नहीं है लेकिन इसमें phytic acid नाम का anti-posak तत्व पाया जाता है जो कुछ पोसक तत्व के अफसो सड में बादा उत्वन करता है लेकिन दोस्तो ये तत्व फाइबर वाली अधिकांस सी जो में पाया जाता है इसलिए दोस्तो आप brown rice का 7 सीमीत मातरा में करें क्योंकि दोस्तो अधिक मातरा में brown rice मतली, ulty, diarrhea और constipation का कारण बन सकता है और दोस्तो अगर आपको brown rice सूट नहीं होता है या फिर आपको इसका test अच्छा नहीं लगता है तो आप इसके इस्तान पर cellar rice का 7 भी कर सकते हैं cellar rice का glycemic index भी कम होता है वो brown rice की तरह ही फायदेबंद है तो दोस्तो उम्मिद करता हूँ कि आपको हमारे दोरा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को press करें ताकि medicine समंदी और स्वास्ते समंदी जानकारी हम आप तक पहुंचा सकें